नमस्कार दोस्तों, स्वागत है shomus biology की और एक video में। और इस video में बात करेंगे Evion 400 के बारे में। Evion 400 और Evion 400 व्हाटएवर आप कह सकते हो। Evion 400 किस प्रकार की मेडिसिन है, Evion 400 क्यों प्रिस्क्राइब किया जाता है, आप प्रिस्क्रिप्शन से बिना भी आप ले सकते हो क्योंकि ओवर the counter medicine है। एक्चुअली ये एक सप्लीमेंट है। किस तरह का सप्लीमेंट है ये Evion 400 जो है, ये एक vitamin E supplement है। शरीर में जब vitamin e की मात्रा कम होता है, क्योंकि अलग-अलग विटामिन अलग-अलग काम करता है, इंपॉर्टेंट है हमारे लिए शरीर की अलग-अलग ऑर्गन सिस्टम को ठीक-ठाक फंक्शन करने के लिए। जैसे कि विटामिन बी हो गया, vitamin e हो गया, विटामिन के हो गया, अलग-अलग फंक्शन होता है। ऐसे ही vitamin e बॉडी में चाहिए होता है ठीक-ठाक से हमारे जो नर्वस सिस्टम है, दो प्रकार के हैं, एक तो सेंट्रल होता है, एक पेरिफेरल होता है। यहाँ पे जो पेरिफेरल नर्वस सिस्टम है, जो मतलब नर्व्स ब्रेन के साथ लिंक और कनेक्टेड होता है बाकी बॉडी के आस, जैसे कि हाथ में, पैरों में, बॉडी के अलग-अलग लोकेशन पे वो फैला हुआ, उसको पेरिफेरल नर्वस सिस्टम कहते हैं। वो पेरिफेरल नर्वस सिस्टम को ठीक रखने के लिए विजन मतलब आंख कनेक्ट होता है ब्रेन से, हम कुछ चीज़ को देख रहे हैं, उसको प्रोसेस कर रहे हैं, ये जो कनेक्शन होता है, ये कनेक्शन, ये सारे जो नर्वस सिस्टम के कनेक्शन है, ये vitamin e इंपॉर्टेंट है इसको ठीक तरीके से मेंटेन करने के लिए, ठीक है। उसके साथ साथ बॉडी का जो मसल है और कुछ जो बॉडी की कंपोनेंट्स है, कुछ बॉडी के पार्ट्स है जो ज़्यादा प्रोटीन, फाइब्रस प्रोटीन से बना हुआ होता है, जैसे कि मान लो skin, जैसे कि मान लो क्योंकि skin में कोलाजन होता है, वैसे ही केराटिन जो कि बालों में होते हैं, तो ऐसे अलग-अलग जो केराटिन हो गया, कोलाजन रिच जो एरिया बॉडी के, वो भी मेंटेन करने के लिए vitamin e की मात्रा शरीर में ठीक होना ज़रूरी है। अब क्या होता है, हम vitamin e हमें मिलता है खाना से, हम अच्छा खाना खाएंगे जहाँ पे vitamin e रिच है, जैसे कि कुछ तेल, सनफ्लावर ऑयल आता है, सोयाबीन ऑयल आता है, वहाँ से ज़्यादा vitamin e मिलता है। जैसे कि आमंड आता है, मूंगफली आता है, उसमें से ज़्यादा vitamin e मिलता है। पंपकिन, उसमें ज़्यादा vitamin e मिलता है। तो ये सारे चीज़ों में ज़्यादा vitamin e है जो हमें खाना चाहिए। अब ये सारी चीज़ अगर ठीक मात्रा में हम नहीं लेंगे बॉडी में, तब क्या होगा, vitamin e की डेफिशिएंसी होगा। और जब vitamin e की डेफिशिएंसी होगा तब हमें vitamin e supplement लेना है, vitamin e बाहर से इंजेक्ट करना है। तो यहाँ पर हम मेडिसिन के तौर पे ये Evion लेते हैं। Evion एक ऐसे जैसे जिलाटिनस बॉल जैसा दिखता है, ऐसा Evion जो मौजूद होता है, Evion 400 M G। Evion 400 M G particularly एक ऐसा vitamin E supplement है जो बहुत ही ज़्यादा इंडियन मार्केट में अवेलेबल है। आप कहीं पे चले जाओ आपको मिल जाएगा, क्योंकि इसके प्राइस भी बहुत रीजनेबल है। इसका प्राइस जो है एक पैक के लिए 30 से 33 रुपये, 35 रुपये के बीच का आता है, तो बहुत ही अफोर्डेबल है। क्योंकि देखो सप्लीमेंट्स जो है उसको अफोर्डेबल बनाना है, क्योंकि सप्लीमेंट एक दिन की चीज़ नहीं है, आपको लाइफ लॉन्ग लेना पड़ सकता है। तो वहाँ पर सप्लीमेंट को अगर आप ज़्यादा ज़्यादा प्राइस ही हो जाएगा तो लोग अफोर्ड नहीं कर पाएंगे। और Evion 400 बिल्कुल अफोर्डेबल है, आप ले सकते हो। अब Evion 400 mg लेने से क्या होगा, आपकी जो बॉडी में vitamin e की डेफिशिएंसी कमी थी वो मेकअप हो जाएगा। उससे क्या होगा, बॉडी की नॉर्मल जो फंक्शन है, जैसे कि पेरिफेरल नर्वस सिस्टम का फंक्शन, जैसे कि आपकी बॉडी की जो आर्म्स है, ये हाथ है, इसको फोल्ड करना, कुछ चीज़ को उठाना, उसको रखना, चल फिरना, सारे के सारे ये प्रोसेस नॉर्मल से आप कर पाओगे। vitamin e की डेफिशिएंसी में ये सारे चीज़ में प्रॉब्लम आता है, ठीक है। आप ठीक से बॉडी की जो फंक्शन है, आप हैंड लेग की मूवमेंट ठीक से नहीं कर सकते, इसको हम एटैक्सिया बोलते हैं। तो ये एटैक्सिया एक प्रॉब्लम होता है vitamin e डेफिशिएंसी से, ये हो सकता है जहाँ पे आप आपकी बॉडी के जो हाथ पैर अलग अलग हिस्से ठीक से कंट्रोल नहीं कर पा रहे हो। तो एटैक्सिया का treatment vitamin E supplement important होता है। अलग अलग ट्रीटमेंट और भी कुछ मेडिकेशन दिया जाएगा, डिपेंड करता है एटैक्सिया किस चीज़ के लिए हुआ है बाद में, मगर vitamin e एक इंपॉर्टेंट फैक्टर है। उसके साथ साथ आपको बता दें कि विजन, आप जो चीज़ को देख रहे हो, विजन इंपेयरमेंट होता है vitamin e की डेफिशिएंसी में। vitamin e की डेफिशिएंसी के सबसे बड़ा यही एक चीज़ माना जाता है कि आपके विजन, आपका जो विजन होता है वो धीरे धीरे वीक होने लगेगा और आप ठीक से जो है आई कंट्रोल जो है वो नहीं रहेगा। तो वो भी क्योंकि ये जो नर्वस सिस्टम है जो कनेक्ट कर रहा है नर्व आपके आंखों को ब्रेन के साथ और सिग्नल को पहुंचा रहा है, वो ठीक से काम नहीं करता है। तो इसके कारण vitamin e की मात्रा बॉडी में प्रॉपरली होना एकदम आपकी लाइफ के स्टार्टिंग से एंड तक बहुत इंपॉर्टेंट है। और उसको बॉडी में नॉर्मल से आप खाने के साथ जब बॉडी में आएगा उसको यूटिलाइज करना बॉडी के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो विजन कंट्रोल, विजन चले जाना एक, एक सिम्टम होता है, विजन कम हो जाना एक सिम्टम होता है vitamin e की डेफिशिएंसी का, जिसका भी समाधान होता है vitamin e सप्लीमेंट। तो vitamin e सप्लीमेंट आप लें, पर्टिकुलरली Evion 400 आप लें, और इस टैबलेट से आप नॉर्मली, टैबलेट नहीं कैप्सूल, आप इसको कैप्सूल बोल सकते हो, ब्लिस्टर फॉर्म कैप्सूल, उसको आप ले सकते हो। उसके साथ साथ आप vitamin e रिच खाना भी खाएं, जैसे कि मैंने आपको बताया कि ये होता है आमंड और पीनट्स, उसमें ज़्यादा होता है। उसके साथ साथ सनफ्लावर ऑयल हो गया, उसके साथ सोयाबीन ऑयल हो गया, पंपकिन हो गया, मैंगो, एवोकाडो, कुछ कुछ फल में भी वो ज़्यादा। तो ये सारे के सारे जो अलग अलग प्रकार के खाना जहाँ पे vitamin e ज़्यादा है, आप उसको ज़्यादा मात्रा में इंटेक करें, खाएं, लें, ताकि vitamin e की डिफिशियंसी आप दूर रह पाओ, ठीक है। तो that is all about Evion 400। Video अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना अपने दोस्तों के साथ, कलीग्स के साथ, फैमिली मेम्बर्स के साथ, और सब्सक्राइब करना इस चैनल को ताकि ऐसे वीडियो आपको मिलता रहे। Thank you, bye.